नमस्कार स्वागत है आपका दान्यूस पर मैं हूँ आपके साथ शिप्राजैनी लोकसमाद चुनाहों के बीच खालिस्तानी आहतन की ग्रूप अथवन सिंग पड्नु की हत्या की नाकाम साजिश के माफले में अब अमेरिका ने भारत पर एक बार फुर से गंभीर आखरोप लगाए हैं दरसल अमेरिकी मीठिया की ओश्रे भारत की खूफिया एजेंसी रिसर्च एंड अनलाइसिस विंग यानी रोप पर ये गंभीर आखरोप लगाए गए हैं जिसमें अमेरिका में विक्रम यादव नाम के रो अधिकारी पन्नु की हात्या की साजिश में शामिल ये गंभीर आखरोप अमेरिकी मीठिया दाव वॉशिंटन पोश्ट के जर्चे लगाए गए हैं जी हां ये बड़ी खबर है कि अमेरिकी मीठिया दाव वॉशिंटन पोश्ट की खबर में ये दावा किया किया है कि अमेरिका में विक्रम यादव नाम की रो अधिकारी ने पन्नु की हत्या की साचिश रची थी वो उसकी हत्या की साचिश में शामिल था और इस कदम को भारतिय जासूसी एजनसी के ततकाहलीन प्रमुक सामंत कोयल ने मनजूरी दी थी के भी गंभीर आरोप दाव वोसिंग्टन पोश्ट में लगाया किया है लेकिन इस पूरी खबर को लेकर अब भारतिय विदेश मंतराहले का जवाब साफने आ है जिसमें उन्होंने अमेरिका को फटकार्थे हुए कि साफतोर पर कहा है कि इस खबर में कोई सच्चाई नहीं है भारतिय विदेश मंतराहले के प्रवक्ता रंधिर चियस्वार ने के कहा ये एक गंभीर ये ये अनुचीत है और ये आरोप निराधार हैं ये साफतोर पर भारतिय विदेश मंतराहले की ओर से कहा गया है साथी विदेश मंतराहले के प्रवक्तार रंधिर जयस्वार ने ये भी कहा कि संबंधित रिपोर्ट एक गंभीर माफले पर अनुचीत और निराधार और अन्य लोगों के नेटवर्क पर अमेरिकी सरकार की ओर से साच्छा की गई सुरक्षा चंताओं को देखने के लिए भारत सरकार की गठित उच तरह समीदी की जाच चल रही है इस पर अटकले और गैज जिम्मेदारना टिपनिया मददकार नहीं है यह साफ तोर पर भारते विदेश मंत्राले ने अमेरिकी मीठिया की इस रिपोर्ट पर जवाब दिया है और जाहिर तोर पर यह अपने आप में हैरान करता है कि पहले अमेरिका का बयान साफ ने आया कि गुरूपत्वन सिंग पन्नू की हत्या की साजिश में भारत शामिल है उसके बाद अब अमेर शामिल था अधिकारी का बकायता नाम जो है वो लिया क्या है विक्रम यादव और इसके अलाफ़ा जो रोके ततकाहिंग परमुख है सामंत गोल उन्होंने इसकी मन्सूरी दी थी तो यह तमाम चीज़े जो गही गई हैं कि अब जाच का विशे हैं हाला कि इस पूरे माफल सैं पित्रोदा का भारत को लेकर वयान हो चाहे फिर वो अन्य जो बयान साफ ने आये हैं कहीं न कहीं सरकार को कमजोर करने की कोशिश लेकिन भारत से जिस तरीके का जवाब दिया जा रहा है उसमें तमाम सोशल मीडिया यूजर्स ये भी कह रहे हैं कि ऐसा करके आप तरीके से लोग इस पूरी खबर को लेकर अलग-अलग टिपनिया कर रहे हैं लेकिन मैं आपको जानकारी देदू कि ना सर्फ फार्ते विदेश मंतराले ने इस पूरी खबर को सीरे से खारिज किया है वाइट हाउस से भी बयान दिया किया है और कहा है कि भारत सीक जाच प्यूरो यानि FBI की जाच और नियाई विभाग की ओर से दायर आप्राधिक माफले पर कोई टिकपनी नहीं की है वाइट हाउस की प्रेस सचीव कैरी ने इस खबर के बारे में जब उनसे पूछा गया कि दा वोशिंग्टन पोस्ट में इस तरह की खबर चापी गई है तो उन्होंने कहा कि जाच इस पूरे माफले की की जा रही है और नियाई विभाग आप्राधिक जाच कर रहा है साथी वाइट हाउस की तरफ से ये भी कहा गया कि भारत अमेरिका के लिए महतपूर्ण रननीतिक साज़ेदार है और हम कई शेत्रों में अपने सहयोग को कही बार अपनी बाते रखी हैं चाहें यहाँ परदानमंत्री के साथ बैठक में हो और विदेश में किसी बैठक में हो उन्हें कहा कि ये बाफला गंभीर है हम इसे बहुत गंभीरता से ले रहे हैं भारत सरकार ने हमसे इस पर्ष्ट रूप से कहा है कि वो इसे गंभीरता से ले रहे हैं और इसकी जाच वो कराएंगे तो जाहिर तोर पर अमेरिका को भरोसा है कि भारत इस फूरे माफले की जाच कराएगा जाहिर तोर पर जिस तरीके से खालिस्तानी आतंगी गुर्पत्व पन्सिंग पन्नु की अमेरिका में हत्या की साज़िश भारत ने नची आरा कि इसको लेकर कमेठी जो है वो गठित की गई और वो कमेठी जाच कर रही है कि यह आरोप भारत पर क्यों लग रहे हैं वो भी बिना किसी जबूत के सिर्फ आरोप लगाए जा रहे हैं चुकि भार मकसद को पूरा कढ़ने के लिए विदेशी ताक्तों का सहरा लेती हैं जो कि भारत के खिलाफ हैं और इस तरीके से भारत की भी सुरक्षा को कहीं न कहीं यह दल खत्रे में डालते हैं तो ऐसे में यह माफला जाच का विशह है और जाच का इंतसार ना सिर्फ अमेरिका को है बालकि भारत को भी एसल जाच का इंतसार है कि यह पूरा माफला जिस पर गंबीर आरोप भारत पर लगाए गए हैं भारत ने इन आरोपों को सिरे से बिलकुल खारिश कर दिया है लेकिन इसी के साथ न्यूज एजनसी पीठियाई ने भी बड़ा एक खबर दी है उनके मु स्टीब सिंग निजजर की 18 जून को ही घातक गौलिबारी के साथ मेल खाती है पश्मी देशों के अधिकार्थियों के मुताबिक वह अभ्यान भी यादव से चुड़ा था वशिंग्टन पोश्ट की खबर में ये भी कहा गया है कि हत्या की दोनों साजिश पाकिस्तान में हिंसा बढ़ने के बीच रची गई जहां निर्फासन में रह रहे और नरेंद्र मोदी सरकार के आतंख वादी करार थी गए कम से कम 11 सिथ या कश्मीरी अलगाफाथियों की पिछले दो साल में हत्या करती गई है अनुप आफले में अमेरिका के लगाए आरोपों की जाच के बारे में पूछे आने पर भारत के विदेश मंत्राहले के परवक्ता का ये जवाब है कि हमने एक उच्छ समीती गठीट की है समीती अमेरिका द्वारा हमसे साज्वा की गई सूचना पर गोर कर रही है क्योंकि इसका हमारी राष्ट्य सुरक्षा पर भी समान डूप से प् परदान मंत्री नरेंत्र मोधी क्या एक्शन लेंगे ये कहीं न कहीं देखना होगा फिलाल आपकी इस पूरी खबर को लेकर क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लेगें तन्यवार